हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियोस में हमने कॉजेज़ ऑफ एबनॉर्मेलिटी को कंप्लीट किया था। कॉजेज़ ऑफ एबनॉर्मेलिटी यानी असामान्यता के कारकों के बाद इसी चैप्टर में, चैप्टर सेकंड में नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मॉडल्स ऑफ एबनॉर्मेलिटी या थ्योरीज ऑफ एबनॉर्मेलिटी या पर्सपेक्टिव ऑफ एबनॉर्मेलिटी, यानी असामान्यता के मॉडल, असामान्यता के सिद्धांत या असामान्यता का परिप्रेक्ष्य। तो तीनों चीज़ें सेम आएंगी, चाहे परिप्रेक्ष्य पूछें, चाहे सिद्धांत पूछें, चाहे मॉडल्स पूछें। तो सबसे पहला मॉडल जो हम पढ़ेंगे वो है diathesis Stress Model. तो diathesis stress model abnormal behaviour की व्याख्या करने का एक ऐसा मॉडल या सिद्धांत है जो जैविक, मनोवैज्ञानिक तथा एनवायरमेंटल फैक्टर्स यानी पर्यावरणीय कारकों को एक मंच पर लाता है और यह कोई विशेष विचारधारा से संबंधित नहीं है। यह मॉडल एबनॉर्मल बिहेवियर की व्याख्या diathesis तथा तनाव की इंटरेक्शन के रूप में करता है। तो प्रश्न उठता है कि diathesis क्या है। diathesis से अभिप्राय किसी विकृति या एबनॉर्मल बिहेवियर व्यक्ति में उत्पन्न होने की पूर्ववृत्ति से होता है, यानी प्रीडिस्पोजिशन से होता है। तो प्रीडिस्पोजिशन कहने का मतलब है कि जब व्यक्ति में किसी विशेष तरह की मानसिक विकृति होने की पूर्ववृत्ति होती है और यदि वह व्यक्ति एनवायरमेंटल फैक्टर्स या विशेष तनाव की स्थिति से गुजरता है और यदि तनाव की वह मात्रा उसके नियंत्रण से बाहर होती है तो उस व्यक्ति में मानसिक विकृति के उत्पन्न होने की संभावना बढ़ जाती है। तो इसे ही क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ने या साइकेट्रिस्ट ने diathesis तनाव मॉडल की संज्ञा दी है। तो हमने बात करी प्रीडिस्पोजिशन की, यानी पूर्ववृत्ति कारकों की। तो ये पूर्ववृत्ति हम पहले वीडियोस में भी समझ चुके हैं, यानी पूर्ववृत्ति उन अवस्थाओं, पूर्ववृत्ति में उन अवस्थाओं को रखा जाता है जो विकृति उत्पन्न होने के पहले ही उत्पन्न होकर विशेष परिस्थिति में विकृति के होने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। जैसे हमने फैक्टर्स में पढ़ा था, जैसे माता-पिता द्वारा तिरस्कार, ये एक ऐसा कारक है जो बच्चों में तरह-तरह की समायोजन संबंधी कठिनाइयाँ या एबनॉर्मल बिहेवियर उत्पन्न कर सकता है। तो पूर्ववृत्ति जो फैक्टर्स हैं व्यक्ति में पहले से ही मौजूद रहते हैं और ये फैक्टर्स असामान्यता के प्रति उन्मुखता को बढ़ा देते हैं। तो इस तरह से ये जो प्री डिस्पोजिशन है, इसकी इस मॉडल में महत्वपूर्ण भूमिका है। तो किसी मानसिक विकृति या एबनॉर्मल बिहेवियर के लिए प्री डिस्पोजिशन होने से व्यक्ति में विकृति या असामान्यता होने की संभावना बढ़ जाती है, परंतु इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि उस व्यक्ति में ये विकृति होगी ही, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरत, इसकी बिल्कुल भी आवश्यकता हम इसको नहीं कह सकते। तो इसका कारण है कि ये मॉडल जो है, इस मॉडल का दूसरा भाग जो है वो है स्ट्रेस। तो स्ट्रेस जो कि इस बात का निर्धारण करता है कि पूर्ववृत्ति किस तरह से वास्तविक विकृति में कन्वर्ट होगी या रूपांतरित होगी। तो हम देखते हैं सामान्यतः कि तनाव से तात्पर्य कुछ ऐसे अनिष्टकर या दुखदाई एनवायरमेंटल स्टिमुलसेस से होता है, उद्दीपकों से होता है, जिसका स्वरूप या तो बायोलॉजिकल हो या साइकोलॉजिकल हो, यानी जैविक हो या मनोवैज्ञानिक हो। जन्म के समय ऑक्सीजन की कमी या बाल्यावस्था के दौरान उनको अच्छा पोषण नहीं मिले तो वो जैविक उद्दीपक हैं और उसके कुछ ये एग्जाम्पल्स हैं जिनसे कुछ ब्रेन डिसफंक्शन डिसफंक्शन यानी मस्तिष्क दुष्क्रिया उत्पन्न होती है। बड़ा हादसा जैसे आ, माता या पिता की मृत्यु हो जाए, पति या पत्नी की मृत्यु हो जाए, या कोई छोटी छोटी दुखद घटनाएँ, जैसे मान लीजिए हम कोई लक्ष्य बनाते हैं और उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते, तो ये सारे के सारे जो हैं साइकोलॉजिकल स्ट्रेसर्स होते हैं। और ये साइकोलॉजिकल स्ट्रेसर्स जो हैं ये व्यक्ति में एबनॉर्मेलिटी उत्पन्न करने का एक बहुत ही बड़ा कारण होते हैं। तो Diathesis तनाव मॉडल का जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है वो मानसिक विकृति या असामान्यता उत्पन्न होने के लिए diathesis या तनाव दोनों का होना अनिवार्य है। तो ये जो Stress Model है ये हमने जो है अपने पुराने वीडियोस में कॉजेज़ ऑफ एबनॉर्मेलिटी के अंदर इसको समझा था और ये असामान्य व्यवहार के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और ये जो स्ट्रेसर्स हैं ये दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं आपके भौतिक स्ट्रेसर्स और एक होते हैं आपके जैविक उद्दीपक और कुछ होते हैं आपके मनोवैज्ञानिक उद्दीपक। तो कुछ ऐसे अनिष्टकर या दुखदायी पर्यावरणीय उद्दीपक जिनका स्वरूप जैविक हो या मनोवैज्ञानिक हो। तो जन्म के समय जैसे हमने ऊपर अभी समझा कि ऑक्सीजन की कमी हो सकती है या ब्रेन डिसफंक्शन हो सकता है या आ, कोई हम लक्ष्य निर्धारित कर लें और वो हमारा पूरा ना हो, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये हमारे हमारे अंदर स्ट्रेस उत्पन्न करती हैं, स्ट्रेसर्स होते हैं जो हमारे अंदर जो है असामान्यता उत्पन्न करते हैं। तो diathesis तनाव मॉडल का जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि किसी मानसिक विकृति या असामान्यता के उत्पन्न होने के लिए diathesis यानी पूर्ववृत्ति तथा तनाव दोनों का ही होना अनिवार्य है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ लोगों में मनोविदलता यानी सीजोफ्रेनिया जैसी मानसिक विकृति का एक जैविक प्रीडिस्पोजिशन होती है। ऐसे लोगों को यदि ज़िंदगी में तनाव से गुजरना पड़ता है तो उनमें मनोविदालिता यानी सीजोफ्रेनिया का रोग, सीजोफ्रेनिया अपने आप में एक पूरा एक चैप्टर है और ये साइकोसिस के अंतर्गत यानी मनस्ताप के अंतर्गत आता है और इसको जो है हम पूरा डिटेल में चैप्टर जब इसको पढ़ेंगे तो हम ये सीजोफ्रेनिया होता क्या है इसको हम डिटेल में तब पढ़ेंगे। तो सीजोफ्रेनिया का रोग उत्पन्न होने की उम्मीद उस व्यक्ति की तुलना में अधिक होती है जिसमें ऐसी जैविक पूर्ववृत्ति नहीं पाई जाती, यानी बायोलॉजिकल प्रीडिस्पोजिशन उसमें नहीं होती, परंतु वैसे तनाव से होकर गुजरना उसको पड़ता है। तो यदि ज़िंदगी में तनाव से होकर गुजरना पड़ता है व्यक्ति को तो उसमें ये रोग उत्पन्न होने की संभावना बहुत अधिक होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि diathesis Stress Model में एबनॉर्मल या असामा एबनॉर्मेलिटी को, असामान्यता को व्यक्ति में उस असामान्यता की पूर्ववृत्ति तथा तनाव दोनों की इंटरेक्शन का परिणाम माना गया है और दोनों में से अकेले कोई मानसिक विकृति पैदा करने में सक्षम नहीं होता। तो इस तरह से बच्चों ये छोटा सा एक आपका टॉपिक है और जो शॉर्ट आंसर्स में आने की पूरी पूरी इसकी संभावना है, तो हम इस मॉडल को बहुत ही शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए इसको अच्छे से तैयार करेंगे। Thank you.